ओम शान्तिम ओम शान्तिम ओम शान्तिम बाबा ने आकर अपनी महानात्माओं को चुनकर इस अंसार को पुन्हे देवी युग में परिवर्तन करने का महानकारिये हम सब को सौप दिया है उपर से जब बाबा ने देखा कौन-कौन सी आत्माएं संसार में सबसे अधिक चमक लिये हुए है कौन-कौन मेरे काम की हैं तो उनकी नजर पड़ी हमारे उपर उसने देखा के संसार में इन आत्माओं की चमक ही सबसे ज़्यादा है और ये ही मेरे काम की हैं कल्प पहले भी इनोंने ही मुझे मदद की थी और उसने हमें निमित बना दिया अपने महनकारियों के उसने हमें वो योगिताएं टेलें शक्तियां गुण धन संपधा भी दे दी कि हम उनके कारियों में पूर्णतया सहयोगी बन सकें तो ये कितने बड़े भग्य की बात है हम इस स्वमान को बहुत बढ़ा दें कि मैं एक महानात्मा हूँ और बाबा की मुझ पर नजर है सारे दिन में कई बार वो वतन से मुझे देखता है कि बच्चे की इस्थिती क्या है विचार कहा है, बुद्धी कहा है क्या आपने कर्तव्यो को कर रहे हैं या भूल गए हैं छोटी मोटी बातों में उलज कर क्योंकि उसने हमें महानकारी ये सोपा है युक को बदलने का, इस धरा को भरपूर करने का प्रकरती को पावन बनाने का सभी आत्माओं को दुखों से मुक्त करने का और नेक आत्माओं को मुक्ति और जीवन मुक्ति का वरधान दिलाने का ये छोटा काम नहीं है उसकी नजर हम पे रहती है कोई बड़ी कमपनी हो उसके जो चैर्मेन होंगे या मालिक होंगे उनकी नजर उन लोगों पर जरूर रहेगी जो उनके उस कारियों को चलाने में मुख्य रोल प्ले करते हैं जो मैनेजर्स होंगे जो अधिकारी होंगे जो जनरल मैनेजर या एमडी होंगे उन पर विशेश नजर रहेगी किरपा भी रहेगी मदद भी करेंगे उन्हें अपना बना कर भी रखेंगे ऐसे ही भगवान की हम पर नजर रहती है वो हमें बहुत प्यार भी देता है हमें हर समय मदद भी करता है हम ये बात भूले नहीं वो हमें मदद देने के लिए हमेशा ही तयार रहता है तभी तो बाबा कहा करते हैं कि बाब जब देखता है ये बच्चे हजार भुजावाले के पास ना कर दो भुजावालों के पास जा रहे हैं तो सोचते हैं अब हम इनके लिए क्या करें वो बाबा जो हमें बहुत प्यार करता है हमें कटनाईयों में देख ही नहीं सकता और संपोर्ण रूप से हमें मदद करने के लिए सदा ही तत पर रहता है हम केवल उसके पास पहुंचें, बुद्धी को उन पर एकागर करें, उनके वर्दानों को याद करें, स्वयम में उनकी शक्तियां भरें तो मदद मिलेगी, मदद के हम स्वरूप ही बन जाएंगे, हमें बलकी बाबा इतना शक्ति साली बना देता है कि हमें किसी की भी मदद की ज़रूरत न पड़े, हम बाबा से मदद लें और संसार को मदद करें तो हम सभी अपने इस स्वरूप को पहचानेंगे, बहुत अच्छी तर है, इसका अभ्यास करेंगे और आज सारा दिन फरिष्टा सु देवता की डिल करेंगे अपने तीनों स्वरूप देखें, लेफ्ट साइड में मेरा संपूर्ण फरिष्टा स्वरूप है जिसके अंग अंग से किर्ने फैल रही है राइट साइड में मेरा सजा सजाया देव स्वरूप, दिव्य स्वरूप है, वो भी संपूर्ण है सिर पर डबल ताज है सिर के उपर प्रकास का ताज भी चमक रहा है फिर मैं ये ब्रह्मन हूँ most fortunate भगवान के द्वारा चुनी हुई महान आत्मा अब अभ्यास करेंगे मैं आत्मा इस देहे से निकल कर जाती हूँ अपने संपूर्ण फरिष्टे स्वरूप में आत्मा को देखे चमकती हुई मनी महा से निकल कर पहुँच जाती हूँ देव स्वरूप में कुछ देर उसको एंजोय करें फिर उससे निकल कर आ जाती हूँ ब्रह्मन सरीर में और इन तीनों में चक्कर लगा दे पांच बार बहुत आनंद आएगा और उनके सारे गुण प्योरिटी कलाएं हमें आती रहेंगी तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम श्यांति